paneer Lahori हम बनाने वाले हैं बिल्कुल उस तरीके से जैसे कि ये रेस्टोरेंट्स में बनाई जाती है। मैंने जिस तरीके से बनाया है ना, अगर आप उसी तरीके से बनाओगे तो यकीन मानिए आपको खुद विश्वास नहीं होगा कि आपने paneer Lahori बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला टेस्ट घर पे बनाया। दो बड़े चम्मच मैंने पीनट ऑयल मूंगफली के तेल का लिया है, उसमें एक तेज़पत्ता डाल दिया है, बिल्कुल छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का डाल दिया है, एक मैंने Badi Elaichi डाल दी है थोड़ी सी फोड़ कर, और Javitri डाल दी है, बिल्कुल थोड़ा सा टुकड़ा Javitri का और आधा सा टुकड़ा Star Phool का डाल दिया है, और लौंग दो से तीन लौंग डाल दीजिए और साथ में दो Hari Elaichi डाल दीजिए। एक चम्मच इसमें डाला है जीरे का, और ये जो सारे मोटे मसाले डाले हैं इसके साथ बिल्कुल थोड़ा सा चुटकी भर धनिया के बीज भी डाल दीजिए और अच्छे से मसाले को थोड़ा सा ब्राउन कर लीजिए, उससे अच्छे से मसालों का एरोमा ऑयल में आ जाएगा। दो बड़े चम्मच garlic के और अदरक के दो बड़े चम्मच कद्दूकस करके या बारीक चॉप करके डाल दीजिए। कद्दूकस करेंगे ना तो पैन में पूरा स्टिक हो जाएगा, इसलिए बारीक काट के डाल दीजिए। दो टमाटर को एकदम बारीक चॉप करके डाल दिया, एकदम बारीक वाला चॉप करके डाला है टमाटरों को, और इसे अच्छे से देखिए भून लेंगे टमाटरों को। हम क्या है ग्रेवी बनाएंगे, तो ग्रेवी बनाने के लिए ये सारी तैयारी कर रहे हैं। पहले मिक्सी के अंदर ना ग्रेवी बनाई जाती है इस सब्ज़ी की, वो हम बना लेते हैं। अब टमाटरों के अंदर मैंने दो बड़े चम्मच चार मगज तरबूज के बीज और वन फोर्थ कप काजू, टुकड़ी वाला काजू ही इस्तेमाल होता है ग्रेवीज़ के अंदर, साबुत काजू नहीं होता, टुकड़ी वाला मार्केट में मिलता है, सस्ते भाव में आता है, वही डलता है। तो इसके अंदर डाल के अच्छे से तरबूज के बीज और काजू डाल के थोड़ा सा भून लेंगे। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। लाल मिर्ची पाउडर ना मैंने कश्मीरी मिर्ची वाला इस्तेमाल किया है, जिसका तीखापन तो कम होता है लेकिन रंग अच्छा आएगा सब्ज़ी के अंदर। वैसे बाज़ार वाले रतन जोत का इस्तेमाल करते हैं रेड अगर आपको ग्रेवी बनानी है तो। वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाला है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। किचन किंग मसाला आधी चम्मच डाला है, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये मसाले डाल के अच्छे से भून लेंगे। ये जो है ना ग्रेवी बन रही है जो बाज़ार वाले मॉर्निंग में ही बना के रख लेते हैं और बाद में हम मेन सब्ज़ी बनाएंगे, उसके अंदर अलग मसाले डालेंगे। एक चम्मच मैंने इसमें थोड़ा सा नमक और एक चम्मच चीनी का डाल दिया है। ये जो बेसिकली ग्रेवी बनती है इसे डेढ़ कप पानी डाल के अच्छे से पकाया जाता है। बाज़ार वाले डेढ़ से दो घंटे इस मसाले को पानी में उबालते हैं, उसके बाद मिक्सी में इसका पेस्ट बनाते हैं और मॉर्निंग में ही बना के रख लेते हैं और इवनिंग तक सब्जियां जो बनती हैं वो इसी तरीके की ग्रेवीज़ में बनती है। हर सब्ज़ी के लिए ग्रेवी थोड़ी अलग-अलग बनती है। तो ये मैं आपको एक पंजाबी ग्रेवी बता रही हूँ, पंजाबी रेड ग्रेवी कैसे बनती है। ये देखिए जब पानी पूरा सूख जाएगा ना, ये देखिए तब तक आपको इसे मसाले को पकाना है। मैंने थोड़ा ऑयल का क्वांटिटी कम रखा है अब की बार, आप थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा, उससे टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। चलिए जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा ना मसाला, उसके बाद इसे मिक्सी के अंदर डाल के आप इसका पेस्ट बनाइए जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए, नहीं तो ये काफ़ी एक्सीडेंटल हो सकता है। इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डाल दिया मैंने उसी पैन को अच्छे से वॉश करके और मिक्सी का ढक्कन लगा के अच्छे से पेस्ट बना लीजिए। चलिए अब एक पैन के अंदर दो बड़े चम्मच सरसों के तेल को गरम कर लीजिए। सरसों के तेल को ना पैन में चारों तरफ स्पैचुला से फैलाते हुए सीजन कर लीजिए जिससे सब्ज़ी चिपके नहीं। और एक बड़ा चम्मच जीरे का डाल देंगे। आधा कप एकदम बारीक कटा हुआ इसमें प्याज डाल दिया है। अब जो प्याज है ना उसको आपको ब्राउन नहीं करना है, केवल हल्का सा प्याज जब अपना कलर बदलने लगे, ट्रांसलूसेंट सा हो जाए इस तरीके का, तब तक आपको प्याज को भूनना है। इसमें दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्ची के डाल दिए जो कि बिल्कुल कम तीखी वाली है। मिर्ची का कलर जितना लाइट होता है ना, मिर्ची उतनी ही कम तीखी होती है। इसमें एक दो चम्मच मैंने शेज़वान सॉस के डाले हैं। वैसे तो मैंने चिली पेस्ट घर में ही बनाया था, मिर्चियों को पानी में उबाल के बना सकते हैं। ये paneer Lahori में डलता है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आधा कप बारीक कटा हुआ टमाटर हमने इसमें डाल दिया और दो बड़े चम्मच बारीक कटे हुए कोरिएंडर लीव्स, धनिए के पत्ते डाल दिए। अगर आपके पास शेज़वान सॉस का नहीं है, schezwan paste, तो आप क्या करेंगे, सूखी जो कश्मीरी मिर्चें आती हैं ना, थोड़ी सी पानी में उबाल के लहसुन के साथ ना मिक्सी में उसका पेस्ट बना लीजिए, थोड़ा सा ऑयल डाल के। अब इसमें वन फोर्थ कप मैंने मिली जुली जो कलरफुल Bell Peppers आती हैं, शिमला मिर्चियाँ, वो मैंने डाल दी। लाल रंग की, हरी रंग की, पीली भी है तो वो भी डाल दीजिए और थोड़ा सा सौटे कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा मिर्चियों को, शिमला मिर्ची को पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। देखिए अब इसमें जो ग्रेवी बनाई थी ना हमने, पंजाबी ग्रेवी स्पेशल वाली, वो डाल दी है। आप चाहें तो पंजाबी ग्रेवी को बना के फ्रीज़र में रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, साल भर तक ख़राब नहीं होती। अब इसमें एक से दो कप पानी डाल के ग्रेवी को अच्छे से पकाएंगे एकदम ऑयल रिलीज़ होने तक। इसमें डाल देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर का। अब जैसा मैंने आपको बताया था सारे मसाले दोबारा डालेंगे। आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच किचन किंग मसाला, और ये मेरे सारे होममेड मसाले हैं। एक चम्मच कोरिएंडर पाउडर का डाल दिया है और इसको अच्छे से जो सारे मसाले हमने डाले हैं, ये देखिए इसमें थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच चाट मसाले का डाल दिया है। मिक्स कर लीजिए सारे मसालों को। अगर आप बाज़ार के मसाले यूज़ करें तो मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, बाज़ार के मसालों में तीखापन तेज़ होता है, तो मसाले one four teaspoon one four teaspoon डालिए। लेकिन अगर आप मेरी रेसिपी से मसाले बनाते हैं और वो मसाले यूज़ कर रहे हैं तो आधा चम्मच आधा चम्मच डालिए, क्योंकि मैं घर में जो मसाला बनाती हूँ उसमें स्पाइसेस का क्वांटिटी कम रखती हूँ। ये मैंने बारीक कटा हुआ टमाटर थोड़ा सा और डाल दिया था, करीब दो बड़े चम्मच। कच्चे टमाटर का जो टेस्ट आता है ना सब्ज़ी में इस टाइम पे अच्छा आता है मसालों को बैलेंस करने के लिए। एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी का भी डाल दिया है। अच्छे से सारे सब्ज़ी को देखिए, मसालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ऑयल छोड़ने तक पकाना है ढक के, तो ढक के पकाया जाता है अच्छे से स्लो फ्लेम पे ऑयल छोड़ने तक ग्रेवी को।
रेसिपी का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सेव कर लीजिए, जिससे कि घर में बनाने में आसानी हो। पनीर को ना मैंने फ्राई कर लिया था, तो ये इसके अंदर मैंने Fried paneer डाला है। पनीर को ना एकदम तेज़ आंच पे लंबे लंबे रेक्टेंगल्स काट के आप फ्राई कर लीजिए और फ्राई करने के बाद थोड़ी देर गर्म पानी में डाल के रख दीजिए। इसमें दो बड़े चम्मच मैंने फ्रेश अमूल क्रीम का डाल दिया है। अमूल क्रीम बेस्ट होती है, वैसे मार्केट में जो अवेलेबल हो वही क्रीम आप ले सकते हो। बस घर की फ्रेश मलाई मैं अवॉइड करती हूँ, उससे उतना अच्छा टेक्सचर नहीं आ पाता, उतनी स्मूथनेस नहीं होती है उसके अंदर। तो देखिए इसके अंदर भी मैंने दो बड़े चम्मच hot and sweet tomato ketchup के डाल दिए हैं। मैगी वाला कंपनी का मैंने लिया है, आप कोई सा भी ले सकते हो, लेकिन जो बेस्ट टेस्ट आता है अगर बिल्कुल सेम टू सेम रेस्टोरेंट वाला बनाना है तो मैगी का hot and sweet tomato ketchup best है। चलिए जो ग्रेवी है ऑलमोस्ट बनके तैयार है इसमें, लेकिन जाएगा सबसे पहले सबसे इम्पॉर्टेंट वन फोर्थ कप मावा खोया। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप क्या करिए, तीन से चार चम्मच जो मिल्क पाउडर होता है ना उसमें थोड़ा सा देसी घी मिला के उसका खोया जैसा बना लीजिए और इसमें डाल दीजिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए, खोया से सारे टेस्ट बैलेंस हो जाएंगे। और जो paneer Lahori है बना के देखिए, आप खुद कहेंगे कि बिल्कुल डुप्लीकेट जैसी रेस्टोरेंट का टेस्ट होता है वैसी ये बनी है। इसमें दो कप पानी डाल के अच्छे से मैंने इसको ऑयल को सेपरेट होने रख दिया। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। ये देखिए सब्ज़ी बिल्कुल बनके तैयार है। पानी जो है ना सारा अच्छे से ग्रेवी में एब्जॉर्ब हो चुका है और ऑयल भी रिलीज़ हो चुका है। सब्ज़ी इस वक्त बिल्कुल रेडी है। आप इसे सर्व करिए। लच्छा पराठा, तंदूरी रोटी, नान, राइस, पुलाव, आप इसे रुमाली रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। अगर आपको रेसिपी मेरी अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को क्लिक कर सकते हैं। Thank you so much, take care, love you all, bye bye.